Next.
May I come in sir?
Yes please. Hello Alia, कैसे हैं आप?
Hello sir, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं?
बहुत बढ़िया, प्लीज़ बैठिए।
Thank you sir.
आपका resume. Hmm Alia Parveen, okay good.
Yes sir.
Okay, तो आपने बी एस सी किया हुआ है, Complete हो गई?
Ji sir. Yes sir.
Very nice. तो आपका एक्सपीरियंस है कितने महीने का?
Ji sir. फोर्थ से फाइव मंथ।
ठीक है। आ, तो आलिया जी देखिए, मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हमारा जो रिक्वायरमेंट है वो क्या है, तो उसके बाद फिर हम इंटरव्यू शुरू करेंगे।
Ji. Yes sir.
तो जो हमें जो ज़रूरत है वो एक receptionist की ज़रूरत है, जो हमारे ऑफिस के जितने भी कॉल्स हैं वो अटेंड कर सके, जितने भी गेस्ट हैं वो सब अटेंड कर सके।
यस.
ठीक है। तो टाइमिंग जो रहेगा वो आपका रहेगा सुबह morning nine to six, evening six तक।
Okay.
ठीक है। और कभी कभी थोड़ा लेट हो सकता है, तो is it comfortable with you?
Yes sir.
ठीक है, तो ठीक है आलिया जी, आ, आप हमें बताएं अपने बारे में कुछ।
सर मेरा नाम आलिया है, मैं यू पी से आई हूँ और मैंने बी एस सी कंप्लीट कर रखी है।
हम्म जी। हम्म
और मेरे मम्मी है, पापा है, तीन बहन है, एक भाई है।
ओके।
बस पापा की एक छोटी सी दुकान है, मम्मी मेरी हाउसवाइफ है, बहन घर में रहती है, भाई अभी एटीन प्लस हुआ है तो वो जॉब के लिए ट्राई कर रहा है और यहीं पर।
हम्म ओके, आपका एक्सपीरियंस?
फोर्थ से फाइव मंथ.
ठीक है, कौन सी कंपनी में काम किया आपने?
Mega ops.
Okay good. तो telephone ऑपरेट कर लेते हैं आप?
Yes sir.
ठीक है। देखिए, जो हमारे पास telephone है वो मल्टी लाइन telephone है, मतलब उसमें कई सारी लाइनें हैं। तो आपने कभी मल्टी लाइन telephone यूज़ किया है?
Yes sir.
ठीक है। आलिया जी, अगर कोई कस्टमर आता है और मैं बिजी हूँ, ठीक है, तो आप उसे कैसे हैंडल करेंगे?
Yes sir. आप बिजी हो उसको बोलूँगी मैं कि आप अभी बिजी हो, थोड़ा सा रुक जाइए, थोड़ा वेट कीजिए, सर आने वाले होंगे।
सर आने वाले होंगे, मैं तो अंदर होऊंगा तब।
यस सर, आपका जित जिस टाइम तक मीटिंग चलेगी वो टाइम मैं उनको दे दूँगी कि आप इस टाइम तक सर आएंगे, आपसे मिलेंगे। अगर आप इस टाइम तक यहीं रुक सकते हो तो आप यहीं रुक जाइए, या इतने टाइम तक आपका कुछ और काम है तो वो निपटा कर आप इस टाइम तक आ जाइए।
लेकिन अगर कस्टमर बोलता है कि नहीं मुझे तो अर्जेंटली मिलना है, तब आप क्या करेंगे?
तब उनकी मैं जो उनकी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से उनको पूछूंगी कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है।
हम्म
अगर लगता है कि सच में ही इमरजेंसी है तो मैं आपको एक छोटा सा मैसेज करके बोलूँगी, अगर आप फ्री हैं तो आप उनसे मिल सकते हैं और आप फ्री नहीं हैं तो मैं उनको बोल दूँगी सर बिजी है, सॉरी।
हम्म ठीक है, बहुत बढ़िया। <laughs> अच्छा, आप ये बताइए कि एक receptionist की सबसे अच्छी क्वालिटी क्या होती है?
स्मार्ट दिखना।
स्मार्ट दिखना। <laughs> वेरी गुड, ठीक है।
हम्म आप ये बताइए कि आपने जो पिछली बार कहीं काम किया है तो उस टाइम आपको क्या चैलेंजेस आए, मतलब कौन सी डिफिकल्ट सिचुएशंस आपके सामने आई, उनके बारे में आप कुछ बताइए।
सबसे ज़्यादा मुझे वहाँ पर इंग्लिश की आई, क्योंकि वहाँ पर मीटिंग हिंदी प्रोसेस था, पर जो मीटिंग होती थी आपस में बच्चे बात करते थे तो सब इंग्लिश में ही करते थे।
हम्म
और यूपी में होने की वजह से, क्योंकि यूपी में एक ही लैंग्वेज बोली जाती है, इंग्लिश पर ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते हम, तो इसलिए मुझे ज़्यादा इंग्लिश भी नहीं आ पाई।
हम्म
तो मुझे सबसे ज़्यादा जो वहाँ चैलेंजेस आए वो इंग्लिश में आए। मीटिंग में कुछ बात कर रहे हैं आपस में तो वहाँ मुझे क्वेश्चन होते थे मन में, पर मैं ठीक से बोल नहीं पाती थी इंग्लिश की वजह से।
तो उसे आप सॉल्व करने के लिए आपने क्या किया?
उसे सॉल्व करने के लिए मैंने उनसे भागी नहीं कि मुझे इंग्लिश नहीं आती, चोरी नहीं, मैंने उनसे छुपाया नहीं कुछ, मैंने साफ बोल दिया था मुझे इंग्लिश नहीं आती, तो वो मुझे हमेशा सिखाने की कोशिश करते रहते थे और मैं सीखती थी।
हम्म हम्म
मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मेरी बेइज्जती हो रही है, ये मुझे सिखा रहे हैं, हंस रहे हैं।
जी ठीक है, बहुत अच्छा, मतलब सच्चाई, honesty, very good very good.
हम्म।
एक receptionist की जो सबसे जो अहम क्वालिटी होती है वो खुद को ऑर्गेनाइज करना होता है, तो आप अपने आप को किस तरह से ऑर्गेनाइज रखती हैं?
सबसे पहले जो है हमें ऑफिस में नौ बजे आना है, तो मैं सबसे पहले ऑफिस आऊँगी, सारा देखूंगी कि ठीक है या नहीं, कुछ चीज़ें अपनी जगह सेट रखी है या नहीं रखी है।
हम्म हम्म हम्म
अगर नहीं रखी होगी तो मैं उन्हें सेट करूँगी टाइम के हिसाब से। अगर उस टाइम आपके साथ अपॉइंटमेंट है मेरी या कुछ मीटिंग वगैरह है तो मैं कोशिश करूँगी कि उससे पहले वो सारा काम निमट जाए।
हम्म हम्म अच्छा,
और हर चीज़ टाइम पर करना, टाइम देना चीज़ों को। एकदम से अगर कोई चीज़ हमें समझ नहीं आ रही तो हमें छोड़ के भागना नहीं चाहिए, हमें उसको टाइम देना चाहिए कि हमें समझ में नहीं आ रही। फिर अगर टाइम देने के बाद भी वो चीज़ हमें अच्छी नहीं लग रही, समझ नहीं आ रही, तो हमें छोड़ देनी चाहिए।
चलिए ठीक है। इस इसके अलावा आपने और भी कहीं अप्लाई किया है?
सर।
अच्छा <laughs> तो मतलब अगर हम आपको ऑफर देते हैं तो आप तो इमीडिएट ज्वाइन करेंगे या आपको कुछ वक्त चाहिए होगा?
इमिडिएटली ज्वाइन कर लूँगी सर।
चलिए ठीक है। तो सैलरी कितनी एक्सपेक्ट करते हैं आप?
सर मेरी जो फर्स्ट सैलरी थी कंपनी में वो फिफ्टीन के थी, आप मुझे ट्वेंटी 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 दे दीजिए।
हम्म हम्म देखिए ट्वेंटी तो नहीं हो पाएगी इस पोजीशन के लिए, जो हमारी मैक्सिमम सैलरी है वो सिक्सटीन है, तो आप बताइए।
सर सिक्सटीन से एटीन नहीं हो सकती क्योंकि मुझे यहाँ पर पीजी लेकर रहना पड़ेगा फर्स्ट, और फिर अगर पीजी भी नहीं मिलता है, मैं जहाँ रह रही हूँ अभी वहीं से काम करूँगी तो बस से आना जाना किराया लगेगा।
हम्म हम्म
और फिर मेरी फर्स्ट फिफ्टीन थी तो इस बार थोड़ा बढ़ के थोड़ा ज़्यादा बढ़ के दो मुझे।
तो सिक्सटीन ज़्यादा ही तो है।
सर दो तीन हज़ार।
<laughs> चलिए ठीक है, तो उस पर हम बात कर लेंगे।
ठीक,
तो ठीक है आलिया जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमको दिया। तो हम आपको फ़ोन करके बता देंगे, ठीक है, जैसा भी रिजल्ट रहेगा, क्योंकि अभी हमारे पास और भी कैंडिडेट्स हैं, तो उनका इंटरव्यू करके अगर आपका नाम शॉर्ट लिस्ट हो जाता है तो फिर हम आपको फ़ोन पर इन्फॉर्म कर देंगे।
ओके, ठीक है सर, thank you.
ठीक है।